अरे उसका साइज अरे उसका उसी का अरे कैसे कहूं यार जिसने सारी दुनिया बनाई है यार नहीं समझें? दत्ते रेखें अरे जिसकी वज़े से एंडी तिवारी का डी एने टेस्ट हुआ था अब भी नहीं समझें? अरे जिसकी वज़े से कांडा जेल में हैं, हाँ, उसका साइज सिर्फ चार इंच है भाईया, येस, ओनली फोर इंचेज, अल्स्टर उन्यूर्सिटी या उल्स्टर जो भी है, उन्यूर्सिटी के प्रोफेसर रिचर्ड लीन ने ये मज़ेदार रिसर्च किया है, लीन ने ब यार मैं नहीं मांता है यार.. ये साधिश है, इंग्लेड और अमेरिका वाले.. हमें बढ़ता हुआ देखी नि सकता हाँ हम नहीं इतने साल से हला मचा रखा है हम स्थावर बन गए आ मिल्ट्रि पावर बन गए हम सुपर पावर बनने वाले हैं गंटा पावर बन गए घंटे में तो बहुरी नहीं है लुद्रा ना कि जब वो मनमुहन सिंग की तरह शान्त हो जो अच्छा हुआ नहीं तो हो सकता है कि उस मुद्रा में हमारा साइज जीरो ही आता हाँ और बात तो ठीक है शाली एक बात से मुझे टेंशन हो रही है और वो यह है कि यह पाकिस्तान वाले हमसे उपर है इसी बात से मेरा जो कलेजा बैठा जा रहा है चाहि सारी दुनिया हमसे आगे हो या तो पाकिस्तान हमसे नीचे हो चाहिए खेर कोई बात नहीं हम सबसे फिसड़ी नहीं हमसे नीचे भी तीन देश और है थाइलेंड उत्तर कोरिया और दक्षिन गोरिया सो जो कोरिया वालों पर क्या भीत रही होगी है दुनिया में सबसे छोटा वो बोल रहे होंगे वैसे तो हम छोटे ही थे अब यह भी छोटा था क्या यही है उनका गंडम स्टाइल हां यह तो गंटम स्टाइल हुआ है अ मालो में एक 133 देशों की इस लिस्ट में सबसे टॉप पे कौन है कॉंगो जी हां कॉंगो सोमालिया यह देश है टॉप पे शर्मा मत देखो देखो इधर देखो यह हमारी फूचा यह ऐसे से कर रही है यह देश है टॉप पे यानि खाने को रोटी ना हो चलेगा पर भाई लोग इस मामल में सुपर पावर है अमेरिका के पास ड्रोन मिसाइल है तो आफरीका वालों के पास डबल एक्षेल मिसाइल है वैसे हम सुनते आएं कि इससे कोई फरक नहीं पड़ता है कि आप के पेन का क्या साइज है इससे पड़ता है कि आप उससे लिखते क्या है और हमारे बुजर्ग भी कह गये हैं कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंथी को छाया नहीं फल लागे अती दूँ तो हम तो फल में यकीन करने वाले लोग हैं इसलिए हमने और हमारे चीनी भाईयों ने अपने छोटे से पेड़ से ही सबसे ज़्यादा फल यानि सबसे ज़्यादा बच्चे पैदा कर देए लेकिन एक मिनिट एक मिनिट कहीं इस रिसर्च के पीछे कोई चाल तो नहीं है हां कई यह रिसर्च जापानी तेल वालों ने तो नहीं करवाई गया हां क्यूंकि इस रिसर्च से सबसे ज़्यादा उन्हीं को होगा हां अब तो उनका तेल पूरी एशिया में भी पहले तो हम सिर्फ थर्ड वर्ल्ड कंट्री थे लेकिन अब तो थर्ड ग्रेड कंट्री भी हो गए अब अगर किसी की वाइफ आफरीका के टूर पे जा रही हो तो पती ज़रूर शक करेगा कोरिया क्यों नहीं जा रही है हो सकता है कि अब पत्नी बाद बाद पे कोंगो जाने की धमकी दे पत्नी रोज ताने मारे के नाम बड़े दर्शन छोटे साइज देखकर बात कीजिए आप चली हड़ी तो मैं तो भीया जा रहा हूँ जा पानी तेल ले ने आप भी कुछ जुगाड कर रहा है हमें अफरीका से भीया आगे निखले तेल ले कर आऊँगा तो आपको बताऊँगा कि इसने खरीदी सवाचार करोड रुपे की वरज अब से उसने अपने blackberry को sex toy के रूप में सितमाल करना शुरू कर दिया है तब से उसके vibrator वाले function ने काम करना बंद कर दिया इससे कहते है smart phone का smart news अब blackberry वाले और insurance वाले दोनों को अकल आ गई होगी कि blackberry वाले क्या करे और क्या ना करे वाले column में अब ये भी बताएंगे कि फोन को कहां कहां इस्तमाल कर सकते हैं इंसुरेंस वाले में शूरी में ही बता देंगे कि रिस कवर में क्या-क्या शामिल नहीं है ऐसे अनोख्या और मज़ेदार नुकसान की भरपाई हम नहीं करेंगे लेकिन हमें फिर भी सावदान रहना चाहिए क्योंकि मोबाइल से रेडियो एक्टिव तरंगे भी निकलती है और वो हमारे अंगों को नुकसान पहुंचा सकती है हमें मज़े के साथ-साथ अपनी सेहत का भी ध्यान रखना चाहिए इसलिए खाप वाले महिलाओं को फोन देने से मना करते है विसे मुझे तो पता ही नहीं था कि ब्लैक बेरी इस काम में भी आता है मैंने तो आज तक उसे वाइबरेशन मोड पे डाला ही नहीं था अब मैं भी डाल के देखूंगा वाइबरेशन मोड पे देखूंगा कि इसका वाइब्रेशन डंग से काम करता है या नी अच्छा ये भी सुनी है ब्राजील की एक स्टूडन्ट ने अपनी वर्जिनिटी आउनलाइन नीलाम कर दी है उसकी वर्जिनिटी को जापान के नात्सू नाम के इनसान ने खरीदा है सवा चार करोड रुपए कोई बात देखे पैसा तो हाथ का मेल है फिरा आजाएगा अंदर का मेल निकलने चाहिए उसके लिए हाथ का कितना भी मेल खर्च हो जाए कोई बात नहीं असली चीज़र साटिस्फाक्शन इंसान को साटिस्फाक्शन मिलना चाहिए भले ही उसका नाम नात्सू क्यों नहीं